नीम के कई अनूठे लाभ हैं, पर एक बहुत महत्वपूर्ण लाभ है कि यह कैंसर कोशिकाओं को मारता है। चूँकि यह शुक्राणुओं को भी मारता है, इसे कम मात्रा में खाना चाहिए। कैंसर कोशिकाओं से मेरा मतलब है, हम सभी के शरीर में कैंसर कोशिकाएँ होती हैं, लेकिन वे संगठित नहीं होती, वे हर जगह मौजूद होती हैं। किसी वजह से अगर आप अपने शरीर में कुछ खास स्थितियाँ पैदा करते हैं तो वे संगठित हो जाती हैं। तो छोटे मोटे अपराध से संगठित अपराध, ये बड़ी समस्या है, है ना? छोटे मोटे अपराधी हर शहर में होते हैं, यहाँ वहाँ वे जेबें काटते हैं, ऐसे काम करते हैं, कोई बात नहीं। लेकिन अगर पचास ऐसे लोग कोयम्बटूर शहर में संगठित हो जाएँ, तो अचानक पूरे शहर का माहौल बदल जाएगा, क्योंकि ये पचास लोग मिलकर ऐसी चीजें कर सकते हैं कि आपके लिए बाहर कदम रखना खतरनाक हो जाएगा। तो शरीर में भी बस यही होता है। कैंसर कोशिकाएँ अपराधी कोशिकाएँ होती हैं, वे हर जगह घूमती रहती हैं। अगर वे अकेले घूमें तो कोई परेशानी नहीं है। अगर वे एकजुट हो जाएं, अगर वे एक जगह मिलें और उनका मेल हो जाए तो परेशानी होती है। तो अगर कानून व्यवस्था अच्छी है, वे ये देखते हैं, शुरू में एक अपराधी जेबें काटकर खुश होता है। रोज जेबें काटते काटते जब दो ऐसे लोग मिलते हैं तो वे घर लूटने का सपना देखते हैं। जब पाँच ऐसे लोग मिलते हैं तो वे बैंक लूटने का सपना देखते हैं। ये ऐसे ही होता है। तो अगर कानून व्यवस्था सचेत और सक्रिय है तो वे यहाँ वहाँ से ऐसे लोगों को पकड़कर जेल में डालेंगे। वे कुछ न कुछ करेंगे ताकि ऐसे लोग बड़ी संख्या में इकट्ठे होकर बड़ी समस्या न बन पाएं। तो शरीर के साथ भी ऐसा ही है। उनके गिरोह बनाने से पहले अगर आप उन्हें यहाँ वहाँ तोड़ते रहे, कुछ लोगों को मारते रहे, रोज नीम खाने से बस यही होता है। वो शरीर में कैंसर कोशिकाओं की संख्या को एक खास प्रतिशत तक रखता है ताकि वे शरीर के खिलाफ गिरोह न बना सकें। इसलिए नीम खाना बहुत जरूरी है। नीम से जुड़ी सिर्फ एक चीज है कि अगर आप इसे ज्यादा खा लें तो ये स्पर्म सेल्स या शुक्राणुओं को भी मारता है। मतलब हमें कम आबादी का सौभाग्य मिलेगा अगर दुनिया में सभी काफी नीम खाने लगे। ये शुक्राणुओं को मारता है, इसलिए इसे कम मात्रा में खाना चाहिए, क्योंकि किसी के साथ क्या होना चाहिए ये तय करना हमारा काम नहीं है। और गर्भवती महिलाओं को गर्भधारण करने के बाद चार महीनों तक या सुरक्षित होने के लिए गर्भधारण करने के बाद पाँच महीनों तक
One should not consume neem.
नीम नहीं खाना चाहिए, क्योंकि यह शुक्राणुओं को मारता है। जब गर्भ में बच्चे का विकास हो रहा होता है तब भी शुक्राणु की भूमिका होती है एक खास समय तक। चार महीनों का समय बताया गया है, पर मैं पाँच महीने कह रहा हूँ। पाँच महीनों के बाद खाना ठीक है।